साक्षी चाकू के 5-7 वार जहेलती रही और आसपास के लोग देखते रहें लेकिन कुछी सेकेंड्स में वो साक्षी लाश बन चुके थी उस हैवान के सर पर खून सवार था वो लगातार चाकू घोपता रहा और लोग देखते रहें यह वीडियो आपको डिस्टरब कर सकती है लेकिन देखेगा जरूर यह आज के जिन्दा कौम के असली तस्वीर है व्लोग और सोशल मीडिया पर एक्टिव रहने वाली जनरेशन किसी के दर्द को महसूस करना भूल चुकी है वीडियो में दिखता है कि एक बार उस दरिंदे ने चाकू मारा तो लड़की का सरीर उच्छाई गया लड़की के सिर्व में भी उस दरिंदे ने शायद चाकू घोपा था लड़की दम तोड़ चुके थे ये घटना दिली में रोईनी के शाबाट डैरी आलाके में हमले का शिकार हुई उस बदनसीब नापालिक लड़की का नाम साक्षी था हत्यारे ने 20 से जादा बार चाकू से वार किये उसके बाद भी उसका सेतानी दिमाग शान्त नहीं हुआ बाद में उसने पत्थर से भी कुचल दिया वो भी एक बार नहीं पांच बार पत्थर उठा कर मारा सिच्वेशन ऐसा था कि खौव भी काप जाए 16 साल की साक्षी का सरया मडर हो जाता है और दिली की जनता देखती रहती है कितनी शर्मनाक है ये हत्यारे का नाम साहिड है 20 घंटे की भीदरी दिली पुलिस ने उसे बुलंद सहर से पकड़ लिया पर वीडियो में दिखरें इन 10 लोग को रात्वनींद कैसे आई होगी माफ करना साक्षी हमारी आत्मा मर चुकी है अब सवाल आता है क्यों उनकी साहिल को किसी ने क्यों रो नहीं रोका कल साम साक्षी के साथ वही मौजूद उन 10 लोग की इंसानियत भी मर गए थे जिस गली में उसके साहिल चाकू मार रहा था वहां करीब 5-6 लोग और 3-4 औरते दिखाए देरी होती लेकिन किसी ने उस हमलावर को रोकने की कोशिश नहीं कि एक आदमी ने चाकू बाज को रोकने की कोशिश भी की लेकिन बाद में वह भाग गया एक बार फिर से नावाली की हत्या का एक शर्मनाक वीडियो देख लेजिए इस बार उन लोग को देखे जो पास से गुजर रहे होते हैं ऐसे लोग मिले तो इन्हें मुर्दा कह दीजेगा लड़के के अगर दो लोग भी पकड़ लेतो तो स्राइज साक्षी की जान बच जाते श्रद्धा निधी हो या साक्षी बस नाम बदल रहे है आफताव सुफ्यान हो या साहिल बस नाम बदल रहे है सोच इरादा और अन्जाम नहीं लव जिहाद के ऐसी कहानिया आपने बहुत सुनी होगे आज कल तो कोई रील्स भी सडक पे बना रहा हो तो लोग भीड लगा देते और यहां तो सरया मडर हो जाता है दिल्ली वालों का जमीर एक कतल को लाइफ देखती हुए भी नहीं जागा हैरानी होती है कि दो-ती लोग खड़े ओकर देखते रहते हैं जैसे मदारी कोई खील दिखा रहा हुँ हलकी सफे तीशेट वारा लड़का बड़े अराम से जेब में हाट डाले चला जाता है वैसे तो गली में पती पतनी के भी जगड़ा हो या पड़ोसियों के बीच का वावाल लोग इतने फरी होते हैं कि गाड़ी खड़े करके भी मोज लेने से नहीं चुपते हैं यहां तो लड़की की जान ली जा रही थे और ये मुर्दे बनके खड़े होके तमाशा देख रहे थे अब मेरा दूसरा सवाल क्या आपकी बेहन बेटिया होती तो आप भी ऐसी देखते रहते हैं उन नौ से दस लोगों को और खास दोर से महिलाओ से कोई पूछे कि क्या आपके घर की बेटी होती तो भी आप ऐसी मुर्दी बन जाते हैं महिलाओ का तो मा का दिल होता है ना उनका भी दिल क्यों नहीं पसी जाए अपनी जान बचागर भागना तो ठीक था लेकिन एक बच्ची की जान बचाने के लिए कम से कम हमलावर को पत्थर से पत्थर तो फीका होता सीसी टीवी फुटे से साफ है कि पास में कुछ पत्था रखे हुए थे अगर पास साथ लोग पत्थर से मारने भी लगते तो अत्यारा रुप जाता और शायद उसे पकड़ा भी जा सकता था गली में कई लोग के घर है और उस समय पुने नौ बज़े थे मतलब सब लोग सोई नहीं थे फिर भी वहां किसी ने भी हिम्मत नहीं दिखा चाहे कसाब हो या साहिल या आपके आस पास ही रहते हैं इनको देखने में ये देखने में तो इनसानी लगते हैं लेकिन यकीन मालि सही सलामत अपने घर होती अब मुझे यकीन हो गया है दोस्तों कि कल्योग अपने चरम सीमा पर है